हेलो फ्रेंड्स, मैं फार्मासिस्ट Pranjali Satpute मेरे इस चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूं। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Liv52syrup के बारे में, जो कि पूरी तरह से आयुर्वेदिक सिरप है, जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से लीवर से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है। सो दोस्तों, आगे हम इस वीडियो में इस Liv52syrup के बारे में पूरी विस्तार में जानकारी लेंगे कि मतलब इस सिरप को कब, कैसे और कितनी मात्रा में दिया जा सकता है, यानी कि इस सिरप के यूजेस क्या है, Dosage क्या है, साइड इफेक्ट, प्रिकॉशन, इन सभी के बारे में पूरी विस्तार में जानकारी लेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, नीचे का जो रेड वाला सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है उसे जरूर प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा, हमारे इस चैनल पर आगे medicine से रिलेटेड जितने भी वीडियोस अपलोड होंगे वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेंगे और वो भी बिल्कुल फ्री में। तो दोस्तों, जो Liv52syrup है ये पूरी तरह से आयुर्वेदिक दवाइयों के साथ बना हुआ सिरप है, जिसमें कि आपको अर्जुना, हिमसरा, ककामाची, कसानी, ये कुछ इंग्रेडिएंट यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं, जो कि लीवर से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक करने में काफ़ी मदद करते हैं। तो चलिए इस सिरप के उपयोग के बारे में जानते हैं कि मतलब इसे किन किन परेशानियों में, बीमारियों में दिया जा सकता है। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने वीडियो के शुरुआती में ही बताया कि ये जो सिरप है ये लीवर से जुड़ी समस्याओं को ठीक करने का काम करता है। मतलब ये एक प्रकार से लीवर टॉनिक ही है, जो लीवर कमज़ोर होने के कारण जो प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं उनको ठीक करने का काम ये सिरप करता है। जैसे कि यदि किसी व्यक्ति को जॉन्डिस की यानी कि पीलिया की प्रॉब्लम है, या फिर लीवर में इन्फ्लामेशन होती है, फैटी लीवर की प्रॉब्लम होती है, या फिर अल्कोहल का ज़्यादा सेवन करने के कारण लीवर पर सूजन वगैरह आती है, तो ऐसे कंडीशन में डॉक्टर द्वारा इस Liv52syrup को प्रिस्क्राइब किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति को भूख नहीं लगती, खाया हुआ खाना शरीर को नहीं लग रहा है, या फिर वजन बहुत ही कम है, तो ऐसे कंडीशन में भूख को बढ़ाने के लिए और वजन को बढ़ाने के लिए भी इस सिरप को लिया जाता है। साथ ही यदि कोई व्यक्ति है जो लंबे समय से एंटीबायोटिक दवाइयाँ या फिर पेन किलर medicine ले रहा है, जिसके कारण लीवर में टॉक्सिसिटी हुई है, तो ऐसे कंडीशन में भी इस सिरप को प्रिस्क्राइब किया जाता है। मतलब दोस्तों, लीवर से जुड़े जितने भी प्रॉब्लम्स है, समस्याएं है, या फिर लीवर कमज़ोर होने के कारण जो भी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है उसे ठीक करने के लिए इस दवा को एज अ सपोर्टिव medicine के रूप में दिया जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं इस सिरप के Dosage के बारे में कि मतलब इसे कितनी मात्रा में लिया जा सकता है। तो दोस्तों, नॉर्मल डोज की बात की जाए तो नॉर्मली एडल्ट पर्सन में 10 एम एल सिरप सुबह और 10 एम एल सिरप शाम को खाना खाने के बाद लिया जाता है। और बच्चों की बात की जाए तो बच्चों में 5-5 एम एल सिरप दिन में दो बार सुबह शाम खाना खाने के बाद लिया जाता है। और इसका ये जो डोज ऑफ ड्यूरेशन है ये 20 से लेकर 30 दिन तक चलता है। ये पेशेंट के बीमारी पर निर्भर करता है, सो इसे आपके डॉक्टर ही तय करेंगे कि आपको इसे कितने दिनों तक लेना है। दोस्तों, यदि प्राइस की बात करें तो Liv52 100 M L syrup आपको आपके नज़दीकी किसी भी मेडिकल शॉप पर आसानी से एट्टी रुपये में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं Liv52syrup के साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि मतलब ये सिरप लेने के बाद क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं। वैसे दोस्तों इस सिरप को लेने से कोई खास साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते, क्योंकि ये जो सिरप है ये पूरी तरह से आयुर्वेदिक सिरप है। लेकिन फिर भी कुछ लोगों में नोजिया, वोमिटिंग यानी कि उल्टी मतली होना, ये साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। यदि आपको इनमें से या फिर कोई और भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल रहे हैं तो आप सिरप को लेना बंद करें और अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ वीडियो की जानकारी हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा और ऐसे ही medicine से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।